इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप व्हाट्सएप के डिलीटेड मैसेजेस को कैसे पढ़ सकते हैं। अभी जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर मेरे फ्रेंड ने मुझे कुछ मैसेज किया था और मेरे पढ़ने से पहले ही उसने उन सभी मैसेजेस को डिलीट कर दिया। अब आपके साथ भी ऐसा होता होगा कि आपके फ्रेंड कुछ भी मैसेज भेजते होंगे और आपके पढ़ने से पहले ही वो उन सभी मैसेज को डिलीट फॉर एवरीवन कर देते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ कि आप व्हाट्सएप के डिलीटेड मैसेजेस को कैसे देख सकते हैं। इसके लिए मैं आपको कुछ सेटिंग्स बताऊँगा, कुछ सेटिंग्स आपको करनी है, उसके बाद आप व्हाट्सएप के सभी डिलीटेड मैसेजेस को पढ़ पाएंगे। तो वीडियो को बिना स्किप करे कंप्लीट लास्ट तक देखिएगा और यदि आप चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकॉन को ज़रूर दबा लीजिए। अभी यहाँ पर मैं आपको पूरा लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने अपना दूसरा फ़ोन ले लिया है, यहाँ पर मैं अपने दूसरे फ़ोन से कुछ भी यहाँ पर एक रैंडम मैसेज टाइप कर लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पर लिख देता हूँ हेलो ब्रो कहाँ हो। तो इसके बाद यहाँ पर मैं इससे सेंड कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर एक और मैसेज यहाँ पर रैंडम टाइप कर लेता हूँ और उसे भी यहाँ पर सेंड कर देते हैं। अभी जैसे कि देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में मैसेज तो आ चुका है, लेकिन यहाँ पर लोग क्या करते हैं कि आपके देखने से पहले वो मैसेज को सेलेक्ट करते हैं और उस मैसेज को यहाँ पर कर देते हैं डिलीट फॉर एवरीवन। तो अभी जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे व्हाट्सएप में this message was deleted दिखाई दे रहा है। अब इस मैसेज को आप कैसे देख सकते हैं, तो इसके लिए आपको कुछ सेटिंग्स करनी है। जो पहली सेटिंग आपको करनी है यहाँ पर आपको अपने व्हाट्सएप में ही करनी है। तो यहाँ पर आपको ऊपर जो थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं आपको इस पर क्लिक करना है। देन इसके बाद यहाँ पर नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर चले जाना है। व्हाट्सएप की सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा प्राइवेसी का, आपको इस पर क्लिक करना है। प्राइवेसी में आने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, यहाँ पर आपको ऐप लॉक का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर यदि आपने फिंगरप्रिंट लगा के रखा है तो यहाँ पर आपको नीचे शो कंटेंट इन नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको यहाँ पर इसे ऑन कर देना है यदि ये ऑप्शन यहाँ पर ऑफ होगा तो। अभी यहाँ पर हमारी पहली सेटिंग हो चुकी है। अब आपको दूसरी सेटिंग करनी है जिसमें आप डिलीटेड मैसेजेस को देख पाएंगे। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर व्हाट्सएप को क्लोज कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पर आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आने के बाद यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो आपको यहाँ पर मोर सेटिंग्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको मोर सेटिंग्स के ऑप्शन पे चले जाना है। मोर सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको और भी कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपको कुछ भी छेड़ना नहीं है। यहाँ पर आपको नीचे नोटिफिकेशन हिस्ट्री का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। तो अभी यहाँ पर जैसे ही आप नोटिफिकेशन हिस्ट्री के ऑप्शन पे आएंगे तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि चैंपियन नेम से मैंने यहाँ पर दूसरे व्हाट्सएप से मैसेज किया था, वो मैसेज यहाँ पर हमारा दिखाई दे रहा है, क्या मैंने मैसेज डिलीट किया था। अब यहाँ पर आपको काम क्या करना है, यहाँ पर जो नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन है यहाँ पर आपके फ़ोन में ये बंद होगा ऑप्शन, तो आपको इसे यहाँ पर ऑन कर देना है।
इतना करने के बाद जो भी आपको कोई व्हाट्सएप में मैसेज करके डिलीट कर देगा तो वो डिलीटेड मैसेज यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री में सेव हो जाएगा और आप उसे यहाँ से देख सकते हैं। तो इस तरह से आप व्हाट्सएप के डिलीटेड मैसेजेस को पढ़ सकते हैं। यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे नीचे comment करके ज़रूर बताइएगा।